दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको corel के View Menu के सभी ऑप्शंस के बारे में जानकारी देने वाले हैं। हम एक एक करके सभी ऑप्शंस के बारे में यहाँ पर डीपली इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, जिसकी मदद से corel में जब भी आप किसी भी तरीके का कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करते हैं तो उसमें आपको बहुत ही हेल्प मिलती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, corel में काम करते समय जब भी आप एक ऐसी हैवी डिज़ाइन क्रिएट कर लेते हैं जिसमें बहुत सारे आपने टेक्सेस का इस्तेमाल कर रखा है, बहुत सारे आपने उसमें ऑब्जेक्ट्स बना रखे हैं, बहुत सारी इमेजेस आपने इसमें इस्तेमाल कर रखी हैं और उसकी काफ़ी सारी कॉपीज़ अगर आपने कर दी है तो उस केस में आपका जो प्रोसेसर होता है वो यहाँ पर स्लो हो जाता है और स्लो होने के बाद आपका जो पीसी है वो यहाँ पर हैंग मारना शुरू कर देता है, क्योंकि आपकी जो फाइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाती है। अब इस केस में corel में आपको एक ऐसा ऑप्शन मिलता है जिसकी मदद से आप अपने उस हैवी फाइल को यहाँ पर लाइट वेट में कन्वर्ट कर सकते हैं और आसानी से अपने काम को ईजिली वे में कर सकते हैं, जिससे आपके प्रोसेसर के ऊपर यहाँ पर कोई भी लोड नहीं पड़ने वाला। अगर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी जो क्वालिटी होगी वो यहाँ पर ख़राब हो जाएगी, आपकी सेम क्वालिटी यहाँ पर प्रिंट होगी जो आपने यहाँ पर डिज़ाइन बना रखा है। इसके अलावा corel में एक और अच्छा ऑप्शन है, जैसे मान लीजिए आपने कोई ऐसा डिज़ाइन बनाया है जो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटिव है, उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आपने इस्तेमाल कर रखे हैं, बहुत सारा कॉम्प्लिकेटिव टेक्सेस आपने लिखे हुए हैं और गलती से उसके अंदर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट आपसे छूट जाता है और जब भी आप उसकी प्रिंटिंग करते हैं यानी वो ऑब्जेक्ट आपका धब्बा बन करके आपके डिज़ाइन के अंदर वो दिखाई देता है। मगर इस तरह के जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो आपके कलर के पीछे छुप जाते हैं, जो भी आपने ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है, और उसे ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम है। तो इस केस में corel में आपको एक और ऑप्शन मिलता है जिसकी मदद से इस तरह के ऑब्जेक्ट को आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं और उसे डिलीट कर सकते हैं, ताकि आप जब भी अपने ऑब्जेक्ट की प्रिंटिंग कमांड दें तो वहाँ पर कोई भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट आपके डिज़ाइन में यहाँ पर मिसप्रिंट ना हो पाए। दोस्तों, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और corel Draw सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप corel Draw के सभी ऑप्शन को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के corel Draw के सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे लोगो बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों, इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने corel Draw को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से corel Draw के सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक मार्कशीट बनाई हुई है जो कि हमने corel Draw के अंदर डिजाइन किया हुआ है। अब हम यहाँ पर देखना चाहते हैं क्या हमारी मार्कशीट में कोई कमी तो नहीं है या फिर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट हमारे इस मार्कशीट में कहीं छूट तो नहीं गया। इसको देखने के लिए हम यहाँ पर व्यू टैब में जाएँगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है वेमफेयर का। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ से ब्लैक एंड व्हाइट में यानी कार्बन टाइप में आपको दिखाई देने लग जाएगा। और उसके बाद आप अपने डिजाइन को यहाँ से जूम करके आराम से इसके अंदर चेकिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम F2 की प्रेस करते हैं और यहाँ से ऊपर के एरिया में चेक करते हैं क्या हमारा कोई ऐसा मैटर है जो यहाँ से छूट तो नहीं गया हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब हम इसको कलर पे करते हैं यानी हम इसे इनहेंस पे करते हैं तो अभी हमें यहाँ पर कोई भी मार्क यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों, जैसे ही हम यहाँ पर व्यू टैब में जाकर के यहाँ पर वेमफेयर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा सा मार्क एक लोगो के हमारे ऊपर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरह के मार्क अगर आपके डिजाइन में यहाँ पर होते हैं तो जब भी आप इसकी प्रिंटिंग करते हैं तो ये एक धब्बा बन करके आपकी मार्कशीट या फिर आपके डिजाइन में ये शो करता है। तो इस तरह के ऑब्जेक्ट्स को आप किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं, इस तरह के काम के लिए हम व्यू टैब में wirframe ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों wirframe की मदद से हम इन सभी ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर आसानी से फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस वाले ऑब्जेक्ट को यहाँ पर आसानी से क्लिक करके इसको सिलेक्ट भी कर सकते हैं और इसे आसानी से डिलीट भी कर सकते हैं। इसी तरह से हम अपने डिजाइन किए गए ऑब्जेक्ट को यहाँ से एक बार स्कैन करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हमें यहाँ पर एक सर्कल दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे हम यहाँ पर वापस से इनहेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें कोई भी सर्कल फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसको हम किस तरीके से डिलीट करेंगे अपने इस मार्कशीट में से, सेम वही प्रोसेस है, आपको व्यू टैब में जाना है और यहाँ से wirframe ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों wirframe ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सर्कल दिखाई देगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस कर देना है। इस तरह से आपके डिजाइन में जो भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट्स होंगे उसको आप यहाँ से आसानी से सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पर भी रह गया है, तो इसको भी हम यहाँ पर क्लिक करके आसानी से इसको डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप wirframe ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो हमने ये डिजाइन बनाया हुआ है, अगर आप इस तरीके की मार्कशीट बनाना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर एक सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा जो थोड़ी बड़ी जरूर होगी, लेकिन आप पूरे तरीके से यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भी मार्कशीट या किसी भी तरीके का कोई सर्टिफिकेट यहाँ पर डिजाइन कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बैक साइड में यहाँ पर वाटरमार्क का भी इस्तेमाल किया हुआ है ताकि हमारे सर्टिफिकेट की कोई भी डुप्लीकेट कॉपी ना कर पाए, और बैक साइड में हमने यहाँ पर लोगो का भी अपना वाटरमार्क यहाँ पर दे रखा है ताकि इसकी किसी भी तरीके से डुप्लीकेशन ना हो पाए। और साथ ही साथ आप किस तरीके से यहाँ पर क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमने यहाँ पर किस तरीके से बार कोड भी डिजाइन किया हुआ है। तो ये सारे ऑप्शंस के बारे में मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा, लेकिन इसके लिए आपको यहाँ पर कमेंट करना होगा कि आपको इसकी रिक्वायरमेंट है या नहीं है। अगर आप इस तरह की डिजाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं इसके ऊपर आपको सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा। अब बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो दोस्तों हमारा जो अगला ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं वो है normal. यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी आपके पास कोई ऐसी हैवी फाइल होगी जिसमें आपने बहुत सारे टेक्सेस का इस्तेमाल कर रखा है, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स आपने यहाँ पर क्रिएट कर रखे हैं या फिर आपने हैवी इमेजेस यहाँ पर लोड कर रखी है, तो उस केस में आपका जो पीसी होता है वो यहाँ पर थोड़ा सा स्लो काम करता है। दोस्तों स्लो काम करने की वजह से आप अपने काम को फास्ट वर्क में नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर आप इन ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने काम को थोड़ा सा फास्ट कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर बात करते हैं normal वाले की, अभी हम यहाँ पर सबसे पहले सर्टिफिकेट को थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा जो ऑब्जेक्ट की लाइनिंग है यहाँ पर आपको काफी शार्प दिखाई दे रही होगी। अब जैसे हम यहाँ पर व्यू टैब में जाकर के यहाँ से इसकी क्वालिटी को normal कर देंगे तो होगा क्या, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम इसे normal करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे ऑब्जेक्ट में हल्का सा जिगजैग टाइप का आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। इसका मतलब यह है कि corel ने इसकी क्वालिटी को थोड़ा सा घटा दिया है और अब आपका जो प्रोसेसर होगा वो यहाँ से फास्ट वर्क करना शुरू कर देगा। अगर आप इसे इनहेंस क्वालिटी में करते हैं तो ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग में आपका टाइम लेगा क्योंकि वो आपके ऑब्जेक्ट की हैवी क्वालिटीज को मेंटेन करता हुआ चलता है। अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर वापस से व्यू वाले ऑप्शन पर जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है, वो है यहाँ पर इनहेंस का। इस वाले ऑप्शन पे जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो ऑब्जेक्ट में जिगजैग बना हुआ है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो हम वापस एक बार इस पर जा करके एक बार क्लिक करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे ऑब्जेक्ट में कोई भी जिगजैग आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि इसकी क्वालिटी जो है वो काफी ज्यादा हाई हो चुकी है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो अगला ऑप्शन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्सल्स का है। दोस्तों pixcel का अगर हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे ऑब्जेक्ट की क्वालिटी को और ज्यादा लो कर देता है, जिससे आप अपने काम को यहाँ पर और तेजी से कर सकते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है कि इसने आपकी ऑब्जेक्ट की क्वालिटी को लो कर दिया है तो आपका जो प्रिंट आउट होगा वो भी लो क्वालिटी में ही प्रिंट आउट होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी आप इसका प्रिंट आउट निकालेंगे तो ये उसी सेम क्वालिटी में ही प्रिंट होगा जिस क्वालिटी में आपने इसको डिजाइन किया हुआ है। इसका यहाँ पर बेनिफिट यही होता है कि आपकी क्वालिटी जो है वो यहाँ पर कुछ समय के लिए डिम कर दी जाती है जब तक आप इस पे वर्क कर रहे हैं, उसके बाद इसे वापस से आप Enhanced क्वालिटी में आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद तो दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पर pixcel वाले ऑप्शन का भी इस्तेमाल करके आपको दिखा देते हैं। जैसे आप pixcel वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो क्वालिटी होगी वो बहुत ही ज्यादा लो हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके ऑब्जेक्ट की क्वालिटी काफी ज्यादा डिम हो चुकी है, काफी ज्यादा लो हो चुकी है और अब आपके जो काम करने की स्पीड होगी वो काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप व्यू टैब के इन सभी ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों corel Draw में जब भी आप कोई डिज़ाइन क्रिएट करते हैं और क्रिएट करने के बाद अपनी उस फाइल को प्रिंट के लिए भेजते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स कर लेनी होती है। अगर आप ये सेटिंग्स करके रखते हैं तो आपने जो भी कलर्स अपने डिज़ाइन में यूज़ किया है वो कलर यहाँ पर चेंज नहीं होगा। View Menu पर जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो यहाँ पर फुल स्क्रीन का है। अगर आपने यहाँ पर कोई भी डिज़ाइन बना रखा है और आप उसे फुल स्क्रीन पर देखना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है या फिर आप अपने कीबोर्ड से F9 भी दबा सकते हैं। जैसे हम F9 press करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जो भी डिज़ाइन यहाँ पर बनाया है वो आपको फुल स्क्रीन पर यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर नेविगेशन की का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ से आपने जितने भी पेजेस पे जो जो डिजाइन बनाया होगा उसे फुल स्क्रीन पर यहाँ पर इस तरीके से चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं व्यू के अंदर हमारा एक ऑप्शन यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है privew selected only का। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने एक ही पेज पर काफी सारे ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर बनाए हुए हैं और उन ऑब्जेक्ट्स के अंदर से आप किसी एक ही ऑब्जेक्ट का प्रीव्यू देखना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ पर F9 का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम यहाँ पर full screen priview का इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पेज पर जितना भी ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पर डिजाइन किया हुआ है ये सभी का प्रीव्यू हमें यहाँ पर दिखा रहा है। इसके अलावा अगर हम केवल इसी ऑब्जेक्ट का प्रीव्यू देखना चाहते हैं जिसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है तो व्यू में आकर के जैसे आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जिस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट किया था ये केवल उसी ऑब्जेक्ट का हमें यहाँ पर प्रीव्यू दिखा रहा है। इसके अलावा हम अगले ऑप्शन की बात करते हैं। व्यू पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है मल्टी पेजेस व्यू का। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जितने भी पेजेस पे यहाँ पर डिजाइन बनाया हुआ है वो पेज नंबर वन और पेज नंबर टू हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जिस पर भी हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं वो पेज यहाँ पर हाईलाइट हो जा रहा है। तो इस तरीके से आपने बहुत सारे पेजेस पर डिजाइन बनाया हुआ है तो आप यहाँ पर इसकी मदद से एक साथ एक ही पेज पर सभी डिजाइन का प्रीव्यू देख सकते हैं। इसके बाद हम इसे वापस से यहाँ से हटा देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं जूम करने का और zoom out करने का है। यानी अगर आपने जो भी ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है उसे आप जूम करना चाहते हैं तो यहाँ से व्यू पर क्लिक करके आप zoom in पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ऑब्जेक्ट यहाँ से जूम हो जाएगा। अगर आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की के साथ प्लस का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से जूम कर सकते हैं। और अगर आप माइनस का इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप इसकी मदद से आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से zoom out भी कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं zoom to fit का ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए अभी हमने ऑब्जेक्ट को काफी छोटा कर दिया, तो दोस्तों अभी आप मान लीजिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पर काफी ज्यादा दूर है और हम इसे फोकस में लाना चाहते हैं, तो हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके या तो आप अपने कीबोर्ड से F4 की का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो फिर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका पेज कहीं पर भी होगा वो जूम होकर के आपके सामने प्रीव्यू में दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अपने अगले ऑप्शन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है proof colors का। दोस्तों proof colors का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने कोई ऐसा डिजाइन बनाया हुआ है जिसके अंदर आप ये चाहते हैं कि भाई आपने जो भी कलर्स का इसमें इस्तेमाल किया हुआ है उसमें कोई भी कलर प्रिंटिंग करते समय चेंज ना हो, तो उस सिचुएशन में हम यहाँ पर प्रूफ कलर का इस्तेमाल करके इस फाइल को आगे प्रिंट के लिए भेजते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो भी कलर्स का इस्तेमाल किया हुआ है वो कलर यहाँ पर प्रिंटिंग करते समय जब भी हम किसी को ये फाइल भेजेंगे प्रिंट करने के लिए तो वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। जिस कलर का हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है वही कलर यहाँ पर प्रिंट होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं जैसे ही यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को यहाँ से हटाता हूँ, यानी प्रूफ कलर पर जैसे मैं वापस यहाँ पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर हल्का सा यहाँ पर इफेक्ट आपको दिखाई दिया होगा। मैं फिर से आपको एक बार प्रूफ कलर का इस्तेमाल करके आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डिजाइन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है और जैसे हम व्यू टैब में जाएंगे और वापस से हम यहाँ पर प्रूफ कलर पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा चेंजेस हमारे ऑब्जेक्ट में हो गया। यानी इसने क्या किया, हमारे सभी कलर्स को यहाँ से एक तरीके से पैक कर दिया है। अब ये कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। तो दोस्तों इसको हटाने के लिए आपको वापस से उसी ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको प्रूफ कलर पर क्लिक कर देना। अगर आप यहाँ पर कंट्रोल जेड का इस्तेमाल करेंगे तो ये कंट्रोल जेड से प्रूफ कलर कभी भी नहीं हटता, तो इसे हम वापस से हटा देते हैं। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं simulate Overprint का है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है वो भी जान लेते हैं। हम यहाँ पर एक नया पेज पहले इंसर्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम कुछ ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर तीन ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर क्रिएट कर लिए और तीनों ऑब्जेक्ट्स के अंदर हम यहाँ पर अलग-अलग कलर्स को फिल कर लेते हैं। जैसे हमने इस तरीके से इन सभी के अंदर एक अलग-अलग कलर फिल कर लिया। तो दोस्तों इतना करने के बाद आपको व्यू ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो ऑप्शन दिखाई देता है simulate Overprint का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके कलर्स में कुछ चेंजेस आपको दिखाई देगी और उसके बाद आपको आना है ऑब्जेक्ट में और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है Overprint फिल का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ से ट्रांसपेरेंसी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अलावा जैसे आप यहाँ पर कोई इमेज भी इंपोर्ट कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं और इस इमेज को इंपोर्ट करने के बाद अगर हम इसको इसके ऊपर रखना चाहते हैं और यहाँ से राइट क्लिक करके ऑर्डर में जाकर के टू फ्रंट ऑफ पेज कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का इफेक्ट भी आप इसके ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम कंट्रोल होम की मदद से भी इसको यहाँ से ऊपर की तरफ ला सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप इस तरीके का ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट देना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं अपने अगले ऑप्शन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पर अगला ऑप्शन है वो है Rasterize complex इफेक्ट का। दोस्तों इस ऑप्शन का इस्तेमाल कैसे किया जाता है और कब किया जाता है इसके बारे में हम जान लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर मार्कशीट को ओपन कर लिया और इस मार्कशीट में हमने काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर रखा है। अगर आप इस तरीके का डिजाइन क्रिएट करके रखते हैं और उसके बाद आप इसे प्रिंटिंग में देते हैं तो उससे पहले आपको क्या करना है, व्यू ऑप्शन पर जाना है और इस वाले ऑप्शन पर आपको टिक कर देना है। तो दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर देते हैं तो इससे फायदा ये होगा कि इसमें जितना भी हमने कॉम्प्लिकेसिव डिजाइन यहाँ पर बना रखा है वो प्रॉपर सही तरीके से यहाँ पर प्रिंट होगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका छोटा सा इफेक्ट मैं आपको इसके क्यूआर कोड पर दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे, Rasterize complex इफेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर बिल्कुल हल्का सा इफेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। मैं वापस से इसमें हटाकर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा बिल्कुल डार्क हो जाएगा, यानी आपके ऑब्जेक्ट के कलर के अंदर किसी भी तरह की कोई भी चेंजेस नहीं की जा सकती। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप कोई डिजाइन क्रिएट कर रहे हैं और आप उसे प्रिंट में देना चाहते हैं तो प्रिंट में देने से पहले आपको यहाँ पर इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर लेना है ताकि आपके कलर्स के अंदर यहाँ पर किसी तरीके का कोई भी चेंजेस या किसी तरीके का कोई भी इफेक्ट ना आए।
तो अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और corel Draw सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप corel Draw के सभी ऑप्शन को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के corel Draw के सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे लोगो बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने corel Draw को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से corel Draw के सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों इसके बाद हम जाते हैं वापस से व्यू में। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है पेजेस का और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है page border का। दोस्तों यहाँ पर आपको जो पेज का बॉर्डर दिखाई दे रहा है, अगर आप इस बॉर्डर को नहीं चाहते हैं देखना तो आप व्यू में जाकर के इस ऑप्शन को यहाँ से हटा सकते हैं। आप देख सकते हैं आपका पेज का कोई भी बॉर्डर आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। इसी तरीके से अगर आप इसे वापस लाना चाहते हैं तो इस पर आपको वापस से क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने वो पेज वापस से इंसर्ट हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलता है वो मिलता है ब्लीड का। दोस्तों ब्लीड क्या होता है इसके बारे में हम जान लेते हैं। जैसे ही हम ब्लीड पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे पेज से आउटसाइड में हमें एक डॉट डॉट करके लाइन दिखाई दे रही है, इसी को ब्लीड कहा जाता है। दोस्तों ब्लीड का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आप कोई ऐसा डॉक्यूमेंट बना रहे हैं जिसमें आप चाहते हैं कि आपका जो व्हाइट बैकग्राउंड है वो आपका यहाँ पर ना प्रिंट हो,
उस केस में आप यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट में ब्लीड लगा करके अपने डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग कमांड देते हैं, जिससे होता क्या है कि आपका जो डॉक्यूमेंट होता है उसका जो साइड का व्हाइट बैकग्राउंड होता है वो यहाँ पर प्रिंट नहीं होता। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना दी है, उसमें मैंने आपको बताया कि आप किस तरीके से ब्लीड का सेटअप कर सकते हैं, किस तरीके से मार्क लगा सकते हैं अपने प्रिंटिंग की कटिंग के लिए। इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ी सी रफली नॉलेज देने वाला हूँ, तो उसको समझने के लिए हम यहाँ पर एक और ऑप्शन को इंसर्ट करने वाले हैं। हम वापस से व्यू पर जाएंगे और यहाँ पर हमें लेना होगा printable area. दोस्तों printable area सेट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने दो डॉट डॉट करके लाइन आ रही है और बीच में हमारा पेज हमें दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये जो लाइन है हमारी जो अभी यहाँ इनसाइड में आई है, इसका इस्तेमाल किया जाता है कि जब भी हम यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं, तो हमें इस वाले बेसलाइन के अंदर ही रखना होता है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पेज यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पेज के हिसाब से यहाँ पर कटिंग की जाती है। और ब्लीड का मतलब होता है जो हमारा ये आउटसाइड एरिया है, ये इतना एरिया हमारा मशीन के द्वारा कट कर दिया जाएगा, जिससे आपका व्हाइट बैकग्राउंड यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा। मैं इसको प्रैक्टिकल तरीके से आपको समझाता हूँ। मैं यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट को इंसर्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक डॉक्यूमेंट को इंसर्ट कर लिया है, हमने एक डिप्लोमा फॉर्मेट यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं हमने जो अपना डॉक्यूमेंट बनाया है वो टोटल पेज के हिसाब से यानी ए फोर पेपर पर बनाया हुआ है। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्लीड का हमारा यहाँ पर जो एरिया है वो अभी व्हाइट हमें दिखाई दे रहा है। और अंदर की साइड आप यहाँ पर देख सकते हो जो ये हमारी ग्रिड लाइन है, इस ग्रिड लाइन के हिसाब से हमने अपना जो भी मैटर बनाया है वो इसके अंदर ही बनाया है। दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि जब भी हम यहाँ पर इस ग्रिड लाइन के अंदर कोई भी टेक्स्ट लिखते हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जितने भी टेक्स्ट इस डिप्लोमा में लिखे गए हैं वो इस ग्रिड लाइन के अंदर ही हमें मिलेंगे। अगर हम इस ग्रिड लाइन से इस टेक्स्ट को बाहर की तरफ कर देते हैं तो हमारे मैटर का कटने का यहाँ पर पूरा का पूरा चांस बन जाता है। तो इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अब हम इसकी नैनो कटिंग करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जब भी हमारा ये पेपर प्रिंट हो इसके आउटसाइड में कोई भी व्हाइट बैकग्राउंड यहाँ पर ना आए, तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, अपने बैकग्राउंड को यहाँ तक ड्रैग करके लेकर जाएंगे। सबसे पहले हम इसे अनग्रुप कर लेते हैं। अनग्रुप करने के बाद हम इसे यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। शिफ्ट को प्रेस करते हुए हम यहाँ से इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से बड़ा कर रहे हैं, इस तरीके से ब्लीड तक लेकर जाएंगे और इसके बाद नीचे की तरफ यहाँ पर आने के बाद इसको भी यहाँ से हम इस पे फिट कर देंगे। शिफ्ट को प्रेस करके रखेंगे और इस ब्लीड तक इसको हम यहाँ पर लेकर चले जाएंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपना ब्लैक एरिया चारों तरफ से यहाँ पर इसे बराबर कर लिया यानी बड़ा कर लिया है। यहाँ पर जब भी हमारे पेपर की कटिंग होगी तो वो हमारे पेज से रिलेटेड ही यहाँ पर कटिंग की जाएगी। दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको मार्किंग लगाना बता देता हूँ कि आप किस तरीके से मार्किंग का सेटअप यहाँ पर कर सकते हैं और उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। तो सबसे पहले हम वापस से इस पेज को छोटा कर लेते हैं, जैसा ये मैटर पहले हमारा था बना हुआ। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें यहाँ पर मार्किंग लगा लेनी है। तो कॉर्नर पर आने के बाद हम यहाँ से पेन टूल का इस्तेमाल करने वाले हैं। यहाँ से जाकर के हम पेन टूल ले लेते हैं। पेन टूल लेने के बाद हम यहाँ पर एक लाइन को यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं शिफ्ट की मदद से और यहाँ पर इसका जो साइज है हम यहाँ पे ले लेते हैं थ्री एम एम और उसके बाद एंटर प्रेस करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी ये लाइन यहाँ पर हमें दिखाई दे जाएगी।
इस लाइन का हम जो कलर है वो यहाँ से रेड कलर कर लेते हैं ताकि हमें हाईलाइट होकर के दिखाई दे और इसके बाद इसको यहाँ पर उठा करके हमें पेज के हिसाब से यहाँ पर रखना होगा। दोस्तों पेज के हिसाब से यहाँ पर रखने के लिए यहाँ पर आपको इस वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और इस वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर टी प्रेस कर देना है। दोस्तों टी प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल पोजीशन में यहाँ पर इसके साथ फिट हो चुका है। इसी तरीके से हमें क्या करना है, एक और मार्किंग यहाँ पर क्रिएट करना है। हम इसकी एक कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी से और वापस से कंट्रोल we से। दोस्तों कॉपी पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा एंगल रोटेशन का। यहाँ पर आपको क्लिक करते हुए इसको 90 डिग्री पर रोटेट कर देना है इस तरीके से। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो यहाँ पर एक डुप्लीकेट कॉपी की थी वो 90 डिग्री पर यहाँ पर रोटेट कर दी गई है। अब इसके बाद इसको उठा करके हम यहाँ पर इस तरीके से रखने वाले हैं और इसके बाद हम यहाँ पर शिफ्ट को प्रेस करते हुए इस वाले ऑब्जेक्ट को वापस से सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर प्रेस करने वाले हैं एल। दोस्तों एल प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरफ से भी हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा वो बिल्कुल इक्वल पोजीशन में यहाँ पर मार्क कर दिया जाएगा। दोस्तों इस तरीके से हमने एक तरफ का मार्किंग यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। उसी तरीके से हमें चारों तरफ का यहाँ पर मार्किंग क्रिएट कर लेना है। तो हम इसे सबसे पहले ग्रुप में कन्वर्ट कर लेते हैं, कंट्रोल सी और कंट्रोल we का इस्तेमाल करके इसकी वापस से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और इसके बाद यहाँ से इसे अपोजिट साइड में इस तरीके से हम लोग पलट देते हैं। दोस्तों इतना करने के बाद हमें क्या करना है, अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद अपने कीबोर्ड से आर प्रेस कर देना है। आर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो मार्किंग होगी वो यहाँ से राइट साइड में यहाँ पर अपने आप पहुंच जाएगी। उसके बाद आपको इसको यहाँ से उठा करके इसी तरीके से यहाँ पर भी इसको मार्क कर लेना है। अब इसे हम वापस से अनग्रुप करते हैं और वापस से इस वाली लाइन को सिलेक्ट करते हुए इस वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आर प्रेस करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डायरेक्शन होगा वो राइट साइड में है, तो इसलिए हम यहाँ पर आर प्रेस कर रहे हैं। उसके बाद इस वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए वापस से इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए टी प्रेस करेंगे। तो टी प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं टॉप में सेट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी आ चुकी है, तो इसको हम यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी मार्किंग जो है दोनों तरफ यहाँ पर फिट हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों मार्कर को एक साथ इस तरीके से सिलेक्ट करके कंट्रोल जी से ग्रुप कर देना है। दोस्तों ग्रुप करने के बाद आपको फिर से इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी इस तरीके से यहाँ पर ड्रैग करके कर लेनी है। आपको माउस क्लिक का राइट क्लिक यूज करना है, जिससे इस ऑब्जेक्ट की डुप्लीकेट कॉपी हो जाएगी। और यहाँ से इसको आप देख सकते हैं मिरर वर्टिकल का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो मार्क होगा यहाँ से अपोजिट में चला जाएगा। और उसके बाद इसे सिलेक्ट करते हुए अपने इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए बी प्रेस कर दीजिए। बी प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं वो मार्कर हमारा यहाँ पर बॉटम में पहुंच जाएगा। दोस्तों बॉटम में आने के बाद इस मार्कर को हम फिर से यहाँ से सेलेक्ट करते हुए नीचे की तरफ यहाँ पर ड्रैग करेंगे और ड्रैग करने के बाद अब हम इसे भी यहाँ पर इसी तरीके से सेट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आप चाहें तो दोनों को एक साथ सेलेक्ट करके सी पोजीशन में करके आप इसे यहाँ पर सेंटर में कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट को हमने ऑलरेडी सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद हम इसे जूम करते हुए शिफ्ट के साथ इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करने वाले हैं और उसके बाद हम सी प्रेस करेंगे। दोस्तों सी प्रेस करते ही हमारा जो मार्कर है वो नीचे की तरफ भी बिल्कुल फिट हो जाएगा। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूंगा, नीचे की तरफ इसे जूम कर लेते हैं इस तरीके से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल मार्कर हमारे यहाँ पर फिट हो चुका है। आप चाहें तो इसे अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पर चाहें तो इस ग्रिड लाइन की मदद से भी देख सकते हैं आपकी जो ग्रिड लाइन है वो प्रॉपर सही तरीके से फिट हुई है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा बिल्कुल माइनर सा गैप हमें यहाँ पर दिखाई देता है। तो हम यहाँ से नेविगेशन की की मदद से इसको यहाँ पर फिट कर लेते हैं और इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको भी हम इसी तरीके से मार्क कर लेते हैं और इसे भी यहाँ से फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट के चारों तरफ यहाँ पर मार्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात आती है इस पेज को सेटअप करने की। तो दोस्तों ये जो ब्लैक एरिया है हमारा, इस एरिया को हम यहाँ पर वापस से सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद हम शिफ्ट को प्रेस करते हुए इसे यहाँ से इस तरीके से खींचते हुए आगे की तरफ लेकर जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ हमारा ऑब्जेक्ट पहुंच चुका है और इसी तरीके से अब हमें क्या करना है, यहाँ से शिफ्ट को प्रेस करते हुए इसे राइट साइड में भी इस तरीके से ड्रैग कर लेना है, बिल्कुल इस तरीके से। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पर फिट हो चुका है। मार्किंग हमारी यहाँ पर दी जा चुकी है कि हमारा जो मैटर है वो कहाँ से कितना कटने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो ग्रिड लाइन की सहायता यहाँ पर ले सकते हैं। ग्रिड लाइन को यहाँ पर ड्रॉ करके इसको यहाँ पर इस तरीके से फिट भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो मार्कर है वो इस तरीके से पेज को कट करेगा, इतना कट करेगा और यहाँ से अगर हम इसे मार्किंग दें इस तरीके से इस पेज के हिसाब से, यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसके हिसाब से इसको मार्क कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो मार्किंग यहाँ कटेगा इतना मैटर हमारा जो एरिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एरिया मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, ये जो एरिया हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसको थोड़ा सा व्हाइट कर देता हूँ, ये एरिया प्रॉपर यहाँ से व्हाइट एरिया जो आपको दिख रहा है ये कट जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका डिप्लोमा का जो ये एरिया रहेगा ब्लैक एरिया, ये आपका यहाँ पर कटिंग में आपको मिल जाएगा, ताकि यहाँ पर जब भी आप इसकी प्रिंटिंग करेंगे तो यहाँ पर व्हाइट एरिया इसके चारों तरफ दिखाई नहीं देगा। इस केस के लिए हम इन तीनों ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से page border का, ब्लीड का या फिर प्रिंट एरिया का यहाँ पर आसानी से सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं यहाँ से ग्रिड लाइन डॉक्यूमेंट्स की। तो दोस्तों ग्रिड लाइन डॉक्यूमेंट का किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, इसके लिए हम सबसे पहले इस डॉक्यूमेंट को यहाँ से डिलीट कर लेते हैं, यानी इसे हम यहाँ से कैंसिल कर लेते हैं और एक नए पेज को यहाँ से हम इंसर्ट कर लेते हैं। हमने एक नया पेज यहाँ से इंसर्ट कर लिया है और इसके बाद हम वापस से आते हैं अपने व्यू ऑप्शन पर और यहाँ पर आपको दिखेगा ग्रिड का एक ऑप्शन। जैसे ही आप document grid पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने छोटे-छोटे काफी सारे बॉक्सेस आपको दिखाई दे जाएंगे, जिन्हें कहा जाता है ग्रिड लाइंस। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपके जो बॉक्सेस का साइज है वो 5 mm में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो 5 mm की जगह अगर आप चाहें तो इसको इंक्रीज या डिक्रीज भी अपने हिसाब से यहाँ पर कर सकते हैं। अब इसका इस्तेमाल क्यों होता है उसको जान लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है स्नैप का। दोस्तों स्नैप में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको मिलता है document grid का एक ऑप्शन। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप किसी भी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक रेक्टेंगल को ड्रॉ कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से ये ग्रिड हमारे ऑब्जेक्ट को पकड़ ले रहा है और हमें बता रहा है कि हमें अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर इस जगह पर इस पोजीशन पर छोड़ देना चाहिए। यानी ये हमें एक एक्यूरेट पोजीशन बताता है जिसके हिसाब से हम अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर इक्वल पोजीशन में ड्रॉ कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे आप यहाँ पर अगर कोई इलिप्स भी ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप कोई इलिप्स ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर आप उसकी पोजीशन को यहाँ पर फिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस लाइन की मदद से आप अपने ऑब्जेक्ट की पोजीशन को यहाँ पर इक्वल पोजीशन में फिट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको स्नैप्स के भी काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अब स्नैप किस तरीके से यूज किया जाता है उसके बारे में भी हम जानेंगे। सबसे पहले हम नीचे की तरफ बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन जो यहाँ पर मिलता है basline grid का। तो सबसे पहले हम document grid को यहाँ पर हटा लेते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं basline grid की। दोस्तों basline grid के लिए हम यहाँ पर वापस से जाने वाले हैं और यहाँ पर ग्रिड ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर basline grid पे क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास जो ग्रिड आई है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैराग्राफ से रिलेटेड आपको यहाँ पर ग्रिड दिखाई दे रही है। बेसलाइन का मतलब होता है नीचे की तरफ ये आपको पोजीशन देगा कि आप यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को फिट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक लाइन को पेस्ट करने वाले हैं, हमने यहाँ पर एक लाइन को पेस्ट कर दिया है कंट्रोल we की मदद से और इसके बाद इस टेक्स्ट को जैसे हम यहाँ पर मूव करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने इसके साइज के हिसाब से आपको यहाँ पर बता रहा है कि आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर कहाँ पर फिट करके रख सकते हैं इस तरीके से। यानी ये आपको बेसलाइन पोजीशन रिफ्लेक्ट करता है जिसकी मदद से आप अपने ऑब्जेक्ट को बेसलाइन पर यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। व्यू में आप देख सकते हैं आपको ruler का ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहते हैं आपको जो ऊपर की तरफ ये स्केल दिखाई दे रहा है अगर ये आपको नहीं चाहिए तो व्यू में जाने के बाद इस ऑप्शन को यहाँ से हटा सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ruler था वो यहाँ से हमारा हट चुका है। इसके अलावा नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिलता है गाइडलाइंस का। दोस्तों सबसे पहले हम ग्रिड में जाकर के बेस लाइन को यहाँ से हटा लेते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं guideline का आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। guideline क्या होता है, जैसे मान लीजिए हम वापस से पहले ruler को यहाँ पर ले आते हैं और ruler को लाने के बाद जैसे हम यहाँ पर ruler पर आकर के क्लिक करते हुए यहाँ नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक लाइन रिप्रेजेंट हो जाती है जिससे हम किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर अलाइन दे सकते हैं। इसी को कहा जाता है गाइडलाइंस। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ से guideline को हटा देंगे तो आपका जो guideline होता है वो आपके पेज पर रहता तो है बट आपको दिखाई नहीं देता। इसी तरीके से आप लेफ्ट साइड से भी कोई भी guideline यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं guideline हमारी यहाँ पर इंसर्ट हो चुकी है बट हमें दिखाई नहीं दे रही है। अगर आप सभी गाइडलाइंस को एक साथ देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको व्यू में आकर के guideline पे क्लिक कर देना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी guideline आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो दोस्तों इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है वो अलाइनमेंट guideline का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों अलाइनमेंट guideline का कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ guideline इंसर्ट कर रखी है और उसके बाद हम यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करने वाले हैं इसी guideline की सीध में। तो उसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले अलाइनमेंट guideline को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके इस तरीके से जैसे ही ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक आपके उस guideline के हिसाब से बिल्कुल सीधे लाइन में आपका ड्रॉ होगा। यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट जल्दी से ऊपर नहीं जाएगा। जब भी आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने आप आपको लाइंस दे रहा है जिसकी मदद से आप अपने guideline को यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर एक और ऑप्शन हमें दिखाई देता है aligment guides का। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारी जो अलाइनमेंट गाइड है वो यहाँ पर एक्टिव हो चुकी है। अब इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, जैसे हम यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट को ड्रॉ कर लेते हैं और ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करने के बाद जैसे हम यहाँ से इसे बड़ा या छोटा करेंगे या फिर इसे इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल हल्की सी लाइन हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एलिप्स को जैसे ही मैं यहाँ पर लेकर जाता हूँ तो आप देख सकते हैं सेंटर में एक छोटी सी हल्की सी धुंधली सी लाइन हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो हमें ऑब्जेक्ट की पोजीशन को सेट करने में मदद करती है। जैसे मान लीजिए हम इसका एक डुप्लीकेट यहाँ पर कॉपी करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर तीन लाइन हमें दिखाई दे रही है। एक हमें दिखाई दे रही है सेंटर में, एक हमें दिखाई दे रही है ऊपर की तरफ और एक हमें दिखाई दे रही है बिल्कुल बॉटम की तरफ। अगर हम इसे नीचे की तरफ करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो लाइन हमारी हट चुकी है, लेकिन जैसे हम इसे हल्का सा ऊपर की तरफ यहाँ पर फिट करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी सेंटर पोजीशन हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है और यह हमें बता रहा है कि आप इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर इसकी कॉपी कर सकते हैं और यह आपके इक्वल पोजीशन में यहाँ पर फिट हो चुका है। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर अलाइनमेंट गाइड्स को यहाँ से हटा देंगे और अब इस ऑब्जेक्ट को ऊपर या नीचे ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर कोई भी लाइन हमें दिखाई नहीं दे रही है। तो दोस्तों जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर क्रिएट करते हैं तो ये बहुत ही मदद करता है आपके ऑब्जेक्ट को बिल्कुल इक्वल पोजीशन में रखने के लिए। इसके अलावा हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है वो है dynimic guides का। इस पर जब हम क्लिक कर देते हैं तो हमारे सामने कुछ डायनेमिक गाइडलाइंस हमें दिखाई देती हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी डायनेमिक guideline है जो आपको तिरछे में आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हम यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से इस तरीके से मूव करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक लाइन दिखाई दे रही है जो डिग्रीज के अंदर हमें यहाँ पर दिखाई देती है। जैसे हम यहाँ से इसे ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ ड्रॉ करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें ये डायरेक्शन देता है, जिसकी मदद से हम अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर आसानी से सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं dynimic guides.
दोस्तों स्नैप का मतलब होता है चिपकना, यानी जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को corel Draw में डिजाइन करते हैं तो वहां पर हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम किसी एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ अगर यहाँ पर मिलाना चाहते हैं तो यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ती है स्नैप की। जब भी हम यहाँ पर स्नैप का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा जो ऑब्जेक्ट होता है वो दूसरे ऑब्जेक्ट से बहुत ही आसान तरीके से चिपक जाता है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं तो snap to grid या फिर snap to guideline की मदद से हम उसे बहुत ही आसान तरीके से एक प्रॉपर पोजीशन के अंदर क्रिएट कर सकते हैं और guideline की मदद से हम उसे एक इक्वल पोजीशन में मैनेज कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप pixcel रिलेटेड कोई भी काम कर रहे हैं तो उसको भी चिपकाने के लिए आप यहाँ पर snap to pixel का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में हम आपको स्नैप के सभी ऑप्शंस के बारे में जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा।
दोस्तों corel Draw के अंदर स्नैप ऑन और snap off का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले हम View Menu पर आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है स्नैप टू का। स्नैप टू पर जैसे हम यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसमें आपको सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है pixcel का, दूसरा document grid का, तीसरा basline grid का, guideline, ऑब्जेक्ट और पेज का। इन सभी का इस्तेमाल आज की इस video में हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप ऊपर की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर भी आपको स्नैप टू का ऑप्शन दिखाई दे जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आप इनमें से किसी भी चीज को एक्टिव या फिर डीएक्टिवेट यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं pixcel स्नैप का। दोस्तों स्नैप का मतलब होता है चिपकना, यानी अगर हम यहाँ पर pixcel को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक इमेज लिया हुआ है और इस इमेज की हम एक डुप्लीकेट कॉपी इस तरीके से कर लेते हैं। डुप्लीकेट कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर अभी स्नैप टू में pixcel को यहाँ पर ऑन रखा हुआ है और यहाँ से अगर हम इस इमेज को इस तरीके से इस दूसरी इमेज के साथ जैसी लेकर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही आसानी से इससे चिपक गया है। इसके अलावा अगर हम इसे यहाँ से इस pixcel को हटा देते हैं और उसके बाद इस इमेज को इस इमेज के साथ हम यहाँ पर मैच करने की कोशिश करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें थोड़ा बहुत गैप रह जाता है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ यहाँ पर मिलाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं स्नैप का। तो दोस्तों pixcel का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, pixcel तभी आपका एक्टिव रहता है जब आप यहाँ पर व्यू के अंदर यहाँ पर pixcel को सिलेक्ट करके रखते हैं। अब यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर इनहेंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर स्नैप पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं pixcel हमारा यहाँ से हट चुका है, यानी हाइड हो चुका है। अब दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर मिलता है document grid का। और इसके बाद हम यहाँ से व्यू में वापस से जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है ग्रिड का और यहाँ पर आपको दिखाई देगा document grid का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको document grid यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो इसके बाद हम यहाँ से अपने एक ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने वाले हैं। यहाँ से हमने रेक्टेंगल टूल ले लिया है और उसके बाद हम यहाँ पर इसे जूम करते हुए एक रेक्टेंगल को क्रिएट करने वाले हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हम कॉर्नर पर जाते हैं तो यहाँ पर हमें ग्रिड दिखाई दे जाएगा। इस पर क्लिक करते हुए जैसे हम अपने ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करेंगे तो ये जगह जगह पे हमें बता रहा है कि आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर इस तरीके से छोड़ सकते हैं। ये हमें एक साइज के हिसाब से यहाँ पर ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करने के लिए हमें बता रहा है कि आपका जो साइज है वो यहाँ पर बिल्कुल इक्वल है। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर एलिप्स को ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपर हमें साइज बता रहा है कि आप अपने एलिप्स को इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं और इसका जो साइज है बिल्कुल इक्वल है चारों तरफ से। आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल पोजीशन में हमारा जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पर ड्रॉ हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से फटाफट इस ऑप्शन को यहाँ से हटा लेते हैं। हम यहाँ से document grid को हटा लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ से लेते हैं basline grid. यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा दूसरा ऑप्शन है basline grid का, इसको हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। और इसके बाद हम यहाँ से वापस से जाते हैं स्नैप टू के अंदर document grid को हटाते हुए हम यहाँ से basline grid को सिलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम अपने पेज पर यहाँ पर आएंगे तो हमें एक लाइन दिखाई दे रही है जिसको basline grid कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम यहाँ पर इसे नीचे की तरफ ड्रॉ कर रहे हैं तो हमारी ये जो लाइन है ऑटोमेटिक बेस लाइन पर रुक जा रही है। यानी जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक रेक्टेंगल को भी ड्रॉ करके आपको दिखाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटोमेटिक बेस लाइन पर ये चिपकता चला जा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को जब भी आप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिक ये बेस लाइन पर आपको रोकता चला जाएगा। इस तरीके से आप basline grid का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं और स्नैप की मदद से आप यहाँ पर अपने ऑब्जेक्ट को बेस लाइन पर ड्रॉ कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरीके से अगला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा guideline का ऑप्शन है। तो हम यहाँ से सबसे पहले basline grid को यहाँ से हटा लेते हैं व्यू पर आने के बाद यहाँ से हम ग्रिड पर जाएँगे और यहाँ से भी हम basline grid को हटा लेते हैं। हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है guideline का, इसको हम यहाँ पर एक्टिव कर लेते हैं और इसे यहाँ पर व्यू पर जाने के बाद यहाँ से भी हम guideline को एक्टिव कर लेते हैं। दोस्तों guideline को एक्टिव करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं guideline के लिए हमें यहाँ पर ruler पर आना होगा और यहाँ से हम guideline को इंपोर्ट कर लेते हैं, इस तरीके से ड्रैग कर लेते हैं। अब यहाँ से हम एक रेक्टेंगल यहाँ से लेने वाले हैं और जैसे हम रेक्टेंगल को यहाँ से ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटोमेटिक बेसलाइन को इस तरीके से पकड़ता चला जा रहा है। हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो बेसलाइन के हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से ड्रॉ होता चला जा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बेसलाइन और स्नैप का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरीके से हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो snap to object का ऑप्शन है, तो इसे हम यहाँ से फिलहाल हटा लेते हैं और यहाँ से ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पर एक्टिव कर लेते हैं। दोस्तों ऑब्जेक्ट को एक्टिव करने के बाद हम यहाँ से पेन टूल का इस्तेमाल करते हैं। पेन टूल का इस्तेमाल करने के बाद जैसे मान लीजिए हम यहाँ से किसी भी ऑब्जेक्ट पर कोई भी लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमें एज दिखाई दे रहा है, तो यानी ये एज हमारा ऑब्जेक्ट की वजह से आया है। हम इस पर आसानी से इस तरीके से लाइन कहीं पर भी ले जा करके आसानी से ड्रॉ कर पा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम यहाँ पर इस कॉर्नर पर जाएँगे तो हमें यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इस तरीके से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ से आसानी से ड्रॉ कर पा रहे हैं। अगर हम यहाँ से ऑब्जेक्ट को यहाँ से हटा लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर पेन टूल की मदद से इसे ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें ये सही से पता नहीं चल रहा है कि हम इस लाइन के प्रॉपर ऊपर हैं या नहीं है। अगर हम नॉर्मली इसको इस तरीके से ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं तो इसके बीच में कहीं ना कहीं कोई ना कोई गैप रह जाता है, जिसकी वजह से हम अपने ऑब्जेक्ट को सही तरीके से बना नहीं पाते। इस वजह से हम यहाँ पर इस ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। लास्ट ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको snap to page का ऑप्शन दिखाई देता है, तो इसका इस्तेमाल आप किस तरीके से कर सकते हैं आइए जान लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से guideline को सेलेक्ट करते हुए डिलीट कर रहे हैं और यहाँ से हम सभी ऑब्जेक्ट को इस तरीके से डिलीट कर ले रहे हैं। दोस्तों डिलीट करने के बाद हम वापस से स्नैप टू पर आएँगे और यहाँ से पेज को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से हम किसी भी एक रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने पेज है, हमने यहाँ से रेक्टेंगल ले लिया है और यहाँ से हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं एज आपको दिखाई दे गया। आप यहाँ से जैसे ही ऑब्जेक्ट को एक किनारे से लेकर के दूसरे किनारे पर लेकर जाएँगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको मिड पॉइंट दिखाई दे जाएगा। यानी ये आपको बता रहा है कि अगर आप इसे और ज्यादा ड्रैग करेंगे तो आप पेज से बाहर चले जाएँगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं इधर से भी हमारा ऑब्जेक्ट बिल्कुल पेज पर चिपका हुआ है और इधर से भी हमारा ऑब्जेक्ट बिल्कुल पेज पर चिपका हुआ है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ से इस तरीके से ड्रॉ करना चाहेंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आपको बहुत आराम से ये आपको बता रहा है कि आपको इस तरीके से इसको ड्रॉ करना है और ना तो ये आपका ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है और ना ही आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पेज से बाहर जा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप snap to page का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऑप्शंस और हमारे बच गए हैं, हम इसको भी यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है snap off का। दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो स्नैप का ऑप्शन है वो यहाँ से ऑफ हो चुका है, यानी किसी भी तरीके का कोई भी स्नैप अब यहाँ पर काम नहीं करेगा। अगर आप इसे ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक रेड कलर का मार्क आपको दिखाई दे रहा है। इसकी शॉर्टकट की ऑल्ट प्लस क्यू है। आप इसकी मदद से इसे यहाँ पर ऑन और ऑफ कर सकते हैं। तो जैसे हम इस पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्नैप के सभी ऑप्शन यहाँ पर एक्टिव हो चुके हैं और इसी काम को आप यहाँ से भी snap off और स्नैप ऑन की मदद से कर सकते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिलता है document navigator का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा document navigator है जो कि नीचे से गायब हो चुका है, जिसमें हमारे पेजेस की इंफॉर्मेशन होती है कि हमने अभी प्रेजेंट में कितने पेजेस यहाँ पर इंसर्ट कर रखे हैं। वापस से इसे लाने के लिए इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं document navigator हमारे सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट हो चुका है। यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि हमने फिलहाल यहाँ पर एक ही पेज यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। सेम इसी तरीके से नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको scrollbar दिखाई देता है, यानी इस पर क्लिक करके आप अपने corel Draw में से scrollbar को यहाँ से हटा सकते हैं और वापस से लाने के लिए इसे वापस से जाकर के क्लिक करेंगे तो आपका scrollbar यहाँ से आ जाएगा, जिससे आप अपने पेजेस को लेफ्ट या राइट यहाँ से अलाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप व्यू के इन ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।